हेलो दोस्तों, ज़ीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग एक ख़राब dj light जो है उससे repair करना सीखेंगे। तो ये जो dj light है इसको सबसे पहले मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। मैं इसे एसी मेंस के साथ में जोड़ रहा हूँ और यहाँ पे पावर मॉनिटर में आप वोल्टेज जो है वो देख पाएंगे। कोई भी वोल्टेज जो है शो नहीं कर रहा है यहाँ पे। इसका मतलब ये जो dj light है ये पूरी तरह से ख़राब है। अब हम इसे खोलेंगे तो यहाँ पे स्क्रू लगे हैं, इन स्क्रूज़ को हमें अनस्क्रू करना होगा। तो मैं इन्हें अनस्क्रू कर लेता हूँ और इसके बाद हम इसे ओपन कर पाएंगे। यहाँ पर अब इसके अंदर के पार्ट्स जो हैं वो आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर dj light में आरजीबी एलईडी का इस्तेमाल किया जाता है। तो बड़ी सी एमसीपीसीबी होती है और ये जो बोर्ड आप देख पा रहे हैं इस बोर्ड के साथ में एमसीपीसीबी कनेक्ट होती है। एमसीपीसीबी में आरजीबी एलईडी जो है अगर ख़राब हो जाती हैं तो इन्हें भी आप आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं। इस तरह की एमसीपीसीबी होती है और इसमें आरजीबी एलईडी लगी हुई है और इन्हें कैसे रिप्लेस किया जाता है मैंने विस्तार से एक वीडियो में बताया है। आई बटन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारी जो RGB LED MCPCB है वो सही है। यहाँ पर ये बोर्ड जो है एमसीपीसीबी में लगी आरजीबी एलईडी को ड्राइव करता है। यहाँ पर RGB एलईडी ड्राइवर बोर्ड को इस प्लग द्वारा हम इस पावर सप्लाई में एसी पहुंचाकर और फिर ये पावर सप्लाई जो आप देख पा रहे हैं इस पावर सप्लाई द्वारा 12 वोल्ट फैन के लिए और 32 वोल्ट एलईडी ड्राइवर बोर्ड के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पे ये फ़ैन के वायर हैं, फ़ैन 12 वोल्ट पे ऑपरेटेड होता है और ये 32 वोल्ट हमारा इस ड्राइवर बोर्ड में जाता है। यहाँ से हमारी एमसीपीसीबी में सप्लाई जो है जाती है। तो ये जो पावर सप्लाई है इसमें 220 वोल्ट यानी एसी मेंस आ रहा है या नहीं आ रहा है, इसे हमें सबसे पहले टेस्ट करना होता है। यानी जो हमारी केबल है वो सही है या नहीं है उसको हम टेस्ट करते हैं। मैंने मल्टीमीटर को एसी वोल्टेज सेक्शन में लगा लिया है और हम यहाँ पे एसी वोल्टेज जो है वो टेस्ट करते हैं। आप देखेंगे 249 वोल्ट यहाँ पे एसी दिखा रहा है। इसका मतलब हमारी जो केबल है ये सही है और मैं इसे प्लग आउट कर देता हूँ। और हमारा जो ये पावर सप्लाई है इसमें ही खराबी है। तो यहाँ पे दो स्क्रू लगे हैं, इन्हें हमें खोल लेना है और जिसके बाद हम ये पावर सप्लाई जो है इसे निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे इस तरह से मैं ये जो कनेक्टर है इन्हें निकाल देता हूँ और इसके बाद हम इस पावर सप्लाई को repair करेंगे। तो यहाँ पे ये जो पावर सप्लाई है इसे कैसे repair करना है इसे आप इस वीडियो के माध्यम से निश्चित ही जान पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें एक सबसे जो मुख्य कंपोनेंट है वो फ्यूज़ है। यहाँ पे एक फ्यूज़ आप देख पाएंगे 2 एम्पियर का फ्यूज़ लगा है। सबसे पहले हमें इसी को टेस्ट करना होता है। यहाँ पे एनटीसी और ये डायोड जो है इन्हें हम आगे टेस्ट करेंगे। तो चलिए हम टेस्टिंग का जो प्रोसेस है उससे समझते हैं। तो सबसे पहले हमें इसका जो फ्यूज़ है उससे टेस्ट करना है। फ्यूज़ को हम कंटिन्यूटी मोड या रेजिस्टेंस टेस्टिंग मोड में टेस्ट कर सकते हैं। तो मल्टीमीटर से हम टेस्टिंग जो है वो करने वाले हैं। मैं कैमरे को जूम कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख पाएंगे मैंने कैमरे को जूम कर लिया है। मल्टीमीटर को मैं रेजिस्टेंस मोड में कर लेता हूँ। बैकलाइट मैंने ऑन कर ली है और अब हम यहाँ पे जो हमारा फ्यूज़ है उससे टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे फ्यूज़ में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होती है। तो यहाँ पे अब हम फ्यूज़ को टेस्ट करते हैं तो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो ओम दिखाना चाहिए, लेकिन ये कुछ भी नहीं दिखा रहा है। यहाँ पे वैल्यू जो है मल्टीमीटर द्वारा नहीं दिखाई जा रही, इसका मतलब ये फ्यूज़ जो है वो ओपन हो चुका है। और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, फ्यूज़ को रिप्लेस करेंगे। तो या तो फ्यूज़ रिप्लेस कर दीजिए या तो यहाँ पे जम्फर लगा दीजिए। मैं पतले वायर का जम्फर जो है वो लगाऊंगा, बाद में मैं फ्यूज़ रिप्लेस करूंगा। अभी हम टेस्टिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पे फ्यूज़ के जो दोनों पॉइंट्स हैं उन पे हम जम्फर जो है वो लगाने वाले हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, हमने जम्फर जो है फ्यूज़ पे इस तरह से लगा दिया है। अब जम्फर लगने के बाद सप्लाई जो है वो हमारी आगे पहुंचेगी। अब यहाँ पे जब हम टेस्टिंग करेंगे तो हमें टेस्टिंग सीरीज में बल्ब लगाकर करनी है, क्योंकि अब हो सकता है आगे के कंपोनेंट जो हैं वो शॉर्ट हों और ऐसी स्थिति में शॉर्ट सर्किट ना हो, इसकी वजह से हम यहाँ पे सीरीज बल्ब द्वारा सप्लाई जो है वो इस पावर सप्लाई में देंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं इस तरह से अब सीरीज बल्ब द्वारा इस पावर सप्लाई में एसी मेंस जो है उसे कनेक्ट करूँगा। यहाँ पर ये प्लग जो है इसे हम एसी मेंस के साथ में कनेक्ट करते हैं और अब हम आउटपुट वोल्टेज जो है वो टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं डीसी सेक्शन में जो मल्टीमीटर है उससे लगा लेता हूँ। डीसी वोल्टेज सेक्शन में हमने मल्टीमीटर लगा लिया है, लेकिन हमें यहाँ पे कोई भी वोल्टेज जो है वो आउटपुट में देखने को नहीं मिल रहा है। दोनों ही कनेक्टर पे हम वोल्टेज जो है वो चेक करते हैं, लेकिन कोई भी वोल्टेज हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो कनेक्शन है इन्हें निकाल लेना है और अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि इस पावर सप्लाई में कैपेसिटर जो है वो हो सकता है चार्ज हो। अगर डायोड वगैरह सही होंगे तो कैपेसिटर जो है वो चार्ज हो सकता है। तो यहाँ पे कैपेसिटर को शॉर्ट कर लेना है। इस तरह से आप देखेंगे कि यहाँ पे कैपेसिटर जो है वो चार्ज था और शॉक न लगे इसलिए आपको इसे चिमटी की सहायता से शॉर्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर कैपेसिटर चार्ज स्टोर कर रहा है इसका मतलब डायोड और एनटीसी जो है वो हमारे सही है। अब हम आगे के कंपोनेंट जो है उन्हें देखेंगे। तो यहाँ पे आपको बारीकी से पूरा सर्किट बोर्ड जो है उसे देखना है, कहीं पे कोई कंपोनेंट जो है जला हुआ तो नहीं दिख रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे कि एक ये पॉइंट जो है ये हमें खाली दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई कंपोनेंट लगा था जिसे निकाल दिया गया है। क्योंकि ये dj light जो है पहले repair करने की कोशिश की गई है और यहाँ पे एक कंपोनेंट जो है इससे निकाल दिया गया है। चलिए हम इसे फिर से एक बार एसी मेंस के साथ में कनेक्ट करते हैं और ऑप्टो कपलर पे वोल्टेज जो है उससे टेस्ट करते हैं। मैंने इसे एसी मेंस के साथ में लगा दिया है और मल्टीमीटर हमारा डीसी वोल्टेज सेक्शन में लगा है। यहाँ पे 12 वोल्ट मिलना चाहिए लेकिन नहीं मिल रहा है। ऑप्टो कपलर पे 1.2 वोल्ट के लगभग मिलना चाहिए, तो यहाँ भी वोल्टेज जो है हमें नहीं मिल रहा है।
इसका मतलब ये जो कंपोनेंट निकाला गया है हो सकता है इसकी वजह से ये पावर सप्लाई जो है काम ना कर रही हो। लेकिन मैं अब आपको कुछ ज़रूरी चीज़ बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम कैपेसिटर जो है उसे शॉर्ट कर देते हैं। यहाँ पर अगर सेकेंडरी सेक्शन में हमें कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब प्राइमरी सेक्शन में भी फॉल्ट हो सकती है, लेकिन उससे पहले हम सेकेंडरी सेक्शन जो है उससे repair करेंगे। तो यहाँ पे जो कंपोनेंट इससे निकला हुआ था उसकी जगह पे हम 470 ओम की ये रेजिस्टेंस जो है वो लगाने वाले हैं। अच्छा, ये रेजिस्टेंस जो है इसकी जगह पे आप 1K का प्रीसेट जो है वो भी लगा सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे जो सर्किट बोर्ड है उससे दिखा देता हूँ, आप देख पाएंगे कि उसमें एक प्रीसेट का सिंबल भी बना हुआ है इस जगह पे, और यहाँ पे प्रीसेट 1 किलो ओम का आप लगा सकते हैं। चलिए हम ये जो रेजिस्टेंस है इसे लगा देते हैं और इसके बाद टेस्टिंग जो है वो फिर से करते हैं। हालांकि अभी आउटपुट वोल्टेज जो है वो हमें नहीं मिलेगा, लेकिन हम पहले जो सेकेंडरी सेक्शन है उससे कंप्लीट कर लेते हैं, क्योंकि सेकेंडरी सेक्शन से ही फीडबैक जो है प्राइमरी सेक्शन में जाता है। तो चलिए अब हम इसे एसी मेंस के साथ में फिर से जोड़ते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने इसे एसी मेंस के साथ में जोड़ दिया है और अब हम वोल्टेज जो है वो आउटपुट में टेस्ट करते हैं। यहाँ पे वोल्टेज जो है अब भी हमें आउटपुट में नहीं मिल रहा है, दोनों ही कनेक्टर्स पे कोई भी वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। अब हम ऑप्टो कपलर पे वोल्टेज टेस्ट करते हैं। यहाँ पे 1.2 वोल्ट हमें मिलना चाहिए, जो कि अब भी हमें नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे जो सेकेंडरी सेक्शन है वो प्राइमरी सेक्शन जब ओके होगा तभी यहाँ पे वोल्टेज मिलेगा। मैं आपको यहाँ पे फिर से एक बार बताना चाहूँगा कि हर बार कैपेसिटर डिस्चार्ज करने के बाद ही आप सर्किट बोर्ड को टच करें, नहीं तो आपको शॉक लग सकता है। अब हम यहाँ पे ऑप्टो कपलर की टेस्टिंग करने वाले हैं। ऑप्टो कपलर को कैसे टेस्ट करेंगे हम, सर्किट बोर्ड में ही लगे हुए कि हमें जो मल्टीमीटर है उसे रेजिस्टेंस मोड में लगा लेना है। अब हम ऑप्टो कपलर की I R L E D side की पिंस जो है उन पे शॉर्टिंग टेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे 105 ओम यहाँ पे वैल्यू आ रही है, इसका मतलब एलईडी साइड शॉर्ट है। और दूसरी साइड यानी जहाँ पे फोटो ट्रांजिस्टर होता है उस साइड पे भी ये 5.9 ओम दिखा रहा है, इसका मतलब इस साइड भी शॉर्टिंग है, फीडबैक नेटवर्क में शॉर्टिंग हो सकती है। ऑप्टो कपलर हमें रिप्लेस करना होगा, लेकिन यहाँ पे उससे पहले हम इसमें जो shunt regulator diode T L चार सौ इकतीस है उसकी भी टेस्टिंग कर लेते हैं। टी एल चार सौ इकतीस शंट रेगुलेटर डायोड जो है इसकी टेस्टिंग करने के लिए सर्किट बोर्ड में लगे लगे ही आप इसकी बाहरी पिंस जो है वहाँ पे शॉर्टिंग टेस्ट करेंगे। जैसा कि आपने देखा 56 ओम यहाँ पे दिखा रहा था, इसका मतलब ये जो शंट रेगुलेटर डायोड है ये भी हमारा शॉर्ट है। अब हम यहाँ पे जो वोल्टेज शंट रेगुलेटर है टी एल चार सौ इकतीस इसे और ऑप्टोकपलर दोनों को ही निकाल लेंगे। यहाँ पर मैं वैक्यूम डिसोल्डिंग पंप जो कि इनबिल्ट सोल्डिंग आयरन वाला है को इस्तेमाल कर रहा हूँ। यहाँ पर टी एल चार सौ इकतीस जो है इसे हमने निकाल लिया है। अच्छा, वैक्यूम डिसोल्डिंग पंप को कैसे यूज़ करते हैं पे भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, आई बटन पे आपको उसका लिंक जो है वो मिल जाएगा।
यहाँ पर आप देख पाएंगे ऑप्टो कपलर भी हमने निकाल दिया है। अब हम ऑप्टो कपलर की टेस्टिंग जो है उसे करते हैं। चूँकि इसे हमने सर्किट बोर्ड से निकाल लिया तो सर्किट बोर्ड से निकालने के बाद इसे कैसे टेस्ट करते हैं इसको हम देखते हैं। डॉट साइड की पिंस जो है यहाँ पे हम रेजिस्टेंस मोड में पहले टेस्टिंग करेंगे। आप देखेंगे कि यहाँ पे रेजिस्टेंस मोड में हमारा मल्टीमीटर जो है 118 ओम दिखा रहा है। अच्छा, मैं बैकलाइट ऑन करके आपको क्लियर दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे कि 118 ओम यहाँ पे हमें जो हमारा मल्टीमीटर है वो रेजिस्टेंस दिखा रहा है। अपोजिट साइड में हम इसे टेस्ट करते हैं तो 120 ओम के लगभग दिखा रहा है। इसका मतलब I R L E D side की लेग्स जो हैं वो शॉर्ट हैं। इसी तरह से हम अपोजिट साइड जहाँ पे फोटो ट्रांजिस्टर होता है वहाँ पे भी टेस्टिंग करते हैं। दोनों साइड पे कोई भी वैल्यू शो नहीं करनी चाहिए मल्टीमीटर में। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे दोनों साइड ही कोई वैल्यू हमारा मल्टीमीटर शो नहीं कर रहा। तो ऑप्टोकपलर एक साइड तो सही है, दूसरी साइड खराब है। इसी तरह से अब हम यहाँ पे जो हमारा voltage shunt regulator T L चार सौ इकतीस है उसकी लेग्स पे सॉर्टिंग जो है उससे टेस्ट करते हैं। बाहरी बाहरी लेग्स पे हम सॉर्टिंग टेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे 57 ओम यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस वैल्यू मल्टीमीटर शो कर रहा है। इसका मतलब इसकी जो लेग्स हैं उनमें सॉर्टिंग हो गई है। अपोजिट डायरेक्शन में पलट के टेस्ट करते हैं तब भी मल्टीमीटर हमारा 57 ओम रेजिस्टेंस वैल्यू शो कर रहा है। इसका मतलब ये टी एल चार सौ इकतीस खराब हो चुका है। अब हम ये दोनों कंपोनेंट पुराने सर्किट बोर्ड से निकाल लेते हैं। किसी भी पुराने सर्किट बोर्ड में आपको ये कंपोनेंट जो है मिल जाएंगे। सबसे पहले हम टी एल चार सौ इकतीस की बाहरी लेग्स पे रेजिस्टेंस मोड में टेस्टिंग करेंगे तो आपको कंपेरिजन जो है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि एक साइड से टेस्ट करने पे कोई वैल्यू नहीं, पलट के टेस्ट करने पे 0.838 मेगा ओम दिखा रहा है। इसी तरह से हम ऑप्टोकपलर की लेग पे भी मल्टीमीटर से टेस्टिंग करते हैं, जहाँ पे I R L E D side यानी डॉट साइड की पिंस पे टेस्टिंग कर रहे हैं। एक साइड पे आप देखेंगे 1.63 मेगा ओम के करीब वैल्यू शो कर रहा है। अच्छा, यहाँ पे आप देख पाएंगे अब हम मल्टीमीटर को डायोड टेस्टिंग मोड में लगा लेते हैं। इसमें सही टेस्टिंग होती है, चूँकि I R L E D है तो एल ई डी की टेस्टिंग में एक साइड पे एल ई डी का जो वोल्टेज है वो दिखाई देगा और अपोजिट डायरेक्शन में अगर हम टेस्ट करेंगे तो हमें कोई भी वैल्यू नहीं दिखाई देगी। तो यहाँ पे इस तरह से आप I R L E D side की लेग की टेस्टिंग कर सकते हैं। अच्छा, फोटो ट्रांजिस्टर साइड पे डायोड मोड में टेस्ट करने पे कोई भी वैल्यू जो है वो पलट के भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। किसी भी डायरेक्शन में कोई वैल्यू हमारा फोटो ट्रांजिस्टर की साइड में नहीं आएगा। तो इस तरह से हमने टेस्टिंग जो है वो देख ली किस तरह से टेस्टिंग की जाती है। चलिए अब हम इन कंपोनेंट्स को सर्किट बोर्ड में लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये जो फीडबैक नेटवर्क है हमारा सेकेंडरी साइड का, ये अब हमने ठीक कर लिया है। आगे अभी हो सकता है कि हमें कुछ फेरबदल और करना पड़े। मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जब भी आप किसी सर्किट बोर्ड में कंपोनेंट लगाते हैं तो वहाँ पे सॉर्टिंग को अच्छे से चेक कर लेना है कि ऐसा ना हो कि सॉर्टिंग हो गई हो जिससे कोई प्रॉब्लम आए। तो इस तरह से हमने सर्किट बोर्ड में ये जो कंपोनेंट है इन्हें रिप्लेस कर दिया है। फिर भी मैं अभी आपको एक बार फिर से टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। हालांकि अभी आउटपुट वोल्टेज हमें नहीं मिलेगा क्योंकि अभी इसमें प्राइमरी सेक्शन में भी फॉल्ट है। चलिए यहाँ पे आप देख पाएंगे मैं इस तरह से इस पावर सप्लाई में एसी मेंस के कनेक्शन जो है वो कर देता हूँ और आउटपुट वोल्टेज हम टेस्ट करते हैं। आप देखेंगे कि अब भी हमें कोई आउटपुट वोल्टेज जो है मल्टीमीटर में शो नहीं हो रहा है। मैं दोनों ही कनेक्टर्स पे वोल्टेज टेस्ट करके आपको दिखा चुका हूँ। चलिए अब हम फिर से सर्किट बोर्ड का कैपेसिटर जो है उसे डिस्चार्ज कर लेते हैं। सबसे पहले आपको यही करना है जब भी आप सर्किट बोर्ड को हाथ से टच करें। अब यहाँ पे हमें एक आईसी नुमा ये कंपोनेंट देखने को मिल रहा है, इसमें सिक्स लेग हैं और इसी में मॉसफेट जो है इंटीग्रेटेड होता है। यहाँ पे जो ऑप्टो कपलर की इस साइड की लेग है जहाँ पे फोटो ट्रांजिस्टर है, इस साइड पे शॉर्टिंग दिखा रहा था जब हमने पहले सर्किट बोर्ड टेस्ट किया था। तो शॉर्टिंग अगर दिखाता है इसका मतलब फीडबैक जो है प्राइमरी साइड में जहाँ पे है वहाँ पे शॉर्टिंग है। यहाँ पर मैं आपको टेस्ट करके भी मल्टीमीटर में दिखा रहा हूँ, सिक्स पॉइंट वन ओम दिखा रहा है, जबकि शॉर्टिंग यहाँ पे नहीं दिखाना चाहिए। तो यहाँ पे ये जो कंपोनेंट है जो कि सिक्स लेग का है जिसमें मॉसफेट भी इंटीग्रेटेड है, ये हमारा ख़राब है, इसे हमें निकालना होगा। और मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि इस तरह के जो कंपोनेंट हमारे सर्किट बोर्ड में लगे होते हैं, ये कंपोनेंट हमें आसानी से नहीं मिलते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अगर ये कंपोनेंट हमें नहीं मिल रहा है तो ऐसा नहीं कि हमारा S M P S repair ही नहीं होगा। एक ऐसा मॉड्यूल आता है जिसको हम इस सर्किट बोर्ड में लगा के और ये S M P S circuit जो है इसे repair कर सकते हैं। आप देखेंगे कि ये जो मॉड्यूल है इसमें थ्री वायर हैं और ऐसा मॉड्यूल जो है इस तरह के एस एम पी एस को repair करने के लिए ही बनाया गया है। इसे कैसे लगाते हैं को अब हम जानते हैं। तो यहाँ पे मॉड्यूल में एक ब्लैक वायर है जिसे आपको जो प्राइमरी साइड में इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर लगा है, फिल्टर कैपेसिटर, इसके नेगेटिव वाले लेग के साथ में जोड़ देना है। इस तरह से हम मॉड्यूल का ब्लैक वायर जो है उसे कैपेसिटर के नेगेटिव वाले पॉइंट के साथ में जोड़ देना है। इसके बाद रेड वायर जो है ये आपका कहाँ जुड़ेगा, इसे समझने के लिए आपको इस सर्किट बोर्ड में मेन वाइंडिंग समझनी पड़ेगी। मेन वाइंडिंग का एक पॉइंट जो है वो कैपेसिटर के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट होता है, दूसरा ये पॉइंट है मेन वाइंडिंग का। तो ये जो पॉइंट है इसी के साथ में हमारा रेड वायर जो है ये जुड़ेगा। तो मेन वाइंडिंग में ही आपको जोड़ना है इसको, जहाँ पे कैपेसिटर का पॉजिटिव जुड़ा है उसी लूप के एंड पॉइंट के साथ में ये पॉइंट जो है जोड़ा जाएगा। इसके बाद ये ग्रीन वायर बचता है। इस ग्रीन वायर को आपको ऑप्टो कपलर की पिन नंबर फोर के साथ में जोड़ना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मैं इसे पिन नंबर फोर वाली ट्रैक के साथ में जोड़ देता हूँ। तो इस तरह से हमारा जो मॉड्यूल है उसके हमने कनेक्शन जो है उन्हें कर दिया है। अब हम इसकी टेस्टिंग जो है वो करते हैं। कनेक्शन आपने समझ लिए होंगे, ऑप्टो कपलर के पिन नंबर फोर के साथ में ग्रीन वायर जुड़ेगा और इस तरह से ये सारे वायर जो है आपको जोड़ देने हैं। चलिए अब हम इसकी टेस्टिंग जो है वो कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम सीरीज से ही इसमें सप्लाई देने वाले हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और इस तरीके से हमने मेंस की सप्लाई जो है उसे सप्लाई कनेक्टर पे दे दिया है। और अब हम यहाँ पे वोल्टेज जो है देख पा रहे हैं 1.12 वॉट दिखाने लगा है, यानी ये अब कुछ पावर जो है कंज्यूम करने लगा है क्योंकि इसमें अब स्विचिंग होने लगी है। चलिए हम मल्टीमीटर को डीसी वोल्टेज सेक्शन में लगा लेते हैं। बैकलाइट मैंने ऑन कर ली है। यहाँ पे आप देख पाएंगे 6.4 वोल्ट के लगभग अब वोल्टेज जो है 12 वोल्ट वाले पॉइंट पे मिल रहा है और इस वाले पॉइंट पे 20 वोल्ट हमें देखने को मिल रहा है, जबकि 32 वोल्ट दिखना चाहिए। तो यहाँ पे वोल्टेज जो है वो कम मिल रहा है। इसका मतलब कि फीडबैक में अब भी कोई प्रॉब्लम है। अब फीडबैक में मॉड्यूल में भी अभी सेटिंग करनी हो सकती है, लेकिन उससे पहले जो हमने रेजिस्टेंस लगाई थी ये वाली, इस रेजिस्टेंस की वैल्यू जो है वो अभी हमें नहीं पता है कि क्या लगाना है। यहाँ पे हमने अंदाज से एक लगा दी थी 470 ओम की। चलिए इस रेजिस्टेंस को हम निकाल के और इसकी जगह पे प्रीसेट जो है उससे लगाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक पुराना सर्किट बोर्ड रखा हुआ था, उसमें प्रीसेट जो है लगा हुआ है और इस प्रीसेट को हम निकाल के इस सर्किट बोर्ड में लगाने वाले हैं। तो ये जो प्रीसेट है इसको हम अपने इस S M P S circuit board में लगाएंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि हमारे जो S M P S circuit board है इसमें प्रीसेट का सिंबल जहाँ पे बना है वहीं पे हम इसकी लेग्स जो हैं उन्हें सोल्डिंग कर देते हैं। अब हम यहाँ पे टेस्टिंग जो है एक बार फिर से करते हैं और देखते हैं कि कोई हमें जो परिवर्तन है वो देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। उसके बाद हम मॉड्यूल की सेटिंग करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने इसे एसी मेंस के साथ में जोड़ दिया है और अब हम मल्टीमीटर में वोल्टेज जो है उसे टेस्ट करने वाले हैं। बैकलाइट मैं ऑन कर देता हूँ और यहाँ पे 12 वोल्ट वाले पॉइंट पे अब भी हमें 6.34 वोल्ट के लगभग मिल रहा है। चलिए हम प्रीसेट को रोटेट करके देखते हैं, लेकिन रोटेट करने पे किसी भी तरह का कोई हमें वोल्टेज में उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा है। इसका मतलब अब हमें मॉड्यूल में सेटिंग जो है वो करनी होगी। मॉड्यूल में भी एक प्रीसेट लगा होता है, यहाँ पे आप देख पाएंगे। इस प्रीसेट को हम सेट करते हैं। प्रीसेट को सेट करने से पहले हमें मल्टीमीटर में ये एलिगेटर क्लिप लगानी है, क्योंकि अब हम पावर सप्लाई में जो हमारे प्रोब हैं उन्हें पकड़ नहीं सकते, तो एलिगेटर क्लिप जो है इनसे हम कनेक्टर पे इन्हें कनेक्ट कर देंगे, जिससे कि हमें पकड़ना नहीं पड़ेगा। अब हम मल्टीमीटर से एलिगेटर क्लिप जो हमने कनेक्ट किए हैं उन्हें आउटपुट 32 वोल्ट वाले जो कनेक्टर है उसकी पिंस के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से हमें कनेक्शन जो है उन्हें कर देना, जिससे कि अब हम बिना प्रोब पकड़े यहाँ पे मल्टीमीटर में वोल्टेज जो है वो देख पाएंगे। अब हम मॉड्यूल की सेटिंग करेंगे। मॉड्यूल में जो प्रीसेट लगा है उसको हमें एडजस्ट करना होगा, जिससे कि मॉड्यूल की ड्यूटी साइकिल और फ्रीक्वेंसी की जो सेटिंग है उसे हम सेट कर पाएंगे, जिससे हम आउटपुट वोल्टेज जो है वो अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं चूँकि बल्ब जो है ये ग्लो होने लगा, तो अब हमें एक बार जो प्लग है उससे फिर से निकालना होगा और फिर से हम सेटिंग जो है वो कर रहे हैं। तो यहाँ पे 25 वोल्ट इस समय आ रहा है। मैं इसे सेट करता हूँ तो 31.47 वोल्ट पे मैंने इसे सेट कर दिया, तो ये लगभग 32 वोल्ट पे सेट हो गया है। तो ये मॉड्यूल जो है, इस मॉड्यूल को लगा के हमने इस SMPS circuit को सही कर दिया है। तो इस तरह से आप जो SMPS circuit है उसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे 12 वोल्ट वाले पॉइंट पे 10 वोल्ट हमें मिल रहा है, वास्तव में इस पॉइंट पे 10 वोल्ट ही मिलता है और फ़ैन को चलाने के लिए 10 वोल्ट ही दिया जाता है। तो अब हम इस SMPS को अपने जो dj light है उसमें लगाने वाले हैं और उसके बाद हम अपनी dj light जो है उसे टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे इसे लगाने के लिए भी आपको यहाँ पे ध्यान देना है। सबसे पहले हम जो पावर सप्लाई है उसे इस तरह से फिक्स कर लेंगे और कनेक्टर जो है इन्हें जोड़ देंगे। इस तरह से हमने कनेक्टर जो है उनके कनेक्शन कर दिए हैं और यहाँ पे ये फ़ैन का जो कनेक्टर है इसे भी हम कनेक्ट कर देते हैं। अब आप यहाँ पे देख पाएंगे कि अब हम टेस्टिंग जो है वो करने वाले हैं। ये देखते हैं कि क्या हमारा फ़ैन रोटेट करता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे पावर सप्लाई प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है, फ़ैन तो हमारा काम कर रहा है। चलिए हम जो इसकी RGB LED वाली MCPCB है उससे भी कनेक्ट करके और टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस तरीके से इसका कनेक्टर जो है उसे हम कनेक्ट कर देते हैं और इसके बाद हम इससे भी टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि हमारी dj light जो है वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। लेकिन अभी आपको एक चीज़ का और ध्यान देना है, चूँकि अभी हमारा मॉड्यूल जो है वो फ्री है, वो कहीं भी शॉर्टिंग वगैरह के चांसेस उसमें हो सकते हैं, तो इसको अभी हमें सही से पैक करना होगा। यहाँ पर मैं एक पॉलीथिन कवर ले लेता हूँ और इसमें ये मॉड्यूल जो है इसे इस तरह से अंदर रख देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे इस तरीके से मैं इसे फोल्ड करता हूँ और एक टेप जो है उसकी सहायता से इसे इस तरह से फिक्स कर देता हूँ कि ये मॉड्यूल जो है बाहर ना निकले। इसके बाद हम इसे और अच्छे से फिक्स करने के लिए एक टाई का इस्तेमाल करेंगे और उस टाई से इसे हम जो मेन लीड है उसके साथ में फिक्स कर देंगे, जिससे कि ये यहाँ वहाँ हिलेगा नहीं, जिससे कि वायर वगैरह भी टूटने के चांस नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मैं टाई जो है उससे टाइट कर देता हूँ, जिससे कि मॉड्यूल जो है वो हमारा फिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से अब dj light जो है वो हमारी पूरी तरह से repair हो चुकी है। चलिए इसके स्क्रू जो है उन्हें हम टाइट कर देते हैं, जिसके बाद हम इसकी फाइनल टेस्टिंग जो है वो करते हैं। यहाँ पर ये dj light जो है अब यूज़ के लिए रेडी हो चुकी है। चलिए इसकी फाइनल टेस्टिंग जो है वो और हम कर लेते हैं। यहाँ पे हम इसे एसी मेंस के साथ में जोड़ रहे हैं और यहाँ पर आप देख पाएंगे ये प्रॉपर तरीके से अब वर्क कर रही है। और इस तरह से आप dj light की रिपेयरिंग जो है वो आसानी से कर पाएंगे। मैंने dj light पे और भी वीडियोस अपलोड किए हैं, आपको उनके लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.